दोस्तों, अगर आपको कोई बिजनेस स्टार्ट करना है या अपने बिजनेस को बढ़ाना है और उसके लिए अगर आपको लोन की ज़रूरत है तो आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म लेके आया हूँ। यह प्लेटफॉर्म दोस्तों एक RBI registered NBFC approve platform है और यहाँ से आप पूरे एक लाख रुपये से लेकर तीस लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम बताएंगे आपको इस प्लेटफॉर्म से business loan किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन रहेगा और कौन से कौन से स्टेट में ये कंपनी लोन प्रोवाइड करती है। तो उसके कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम बताएंगे। तो हो सके तो ये वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। सो नमस्कार दोस्तों, jaggu gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप किसी ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म से business loan लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो एक kinara capital से business loan. ये प्लेटफॉर्म से दोस्तों आपको अलग-अलग बिजनेस के लिए आसानी से लोन मिल जाती है। दोस्तों इस प्लेटफॉर्म की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अदरवाइज आप डायरेक्ट गूगल में सर्च भी कर सकते हो kinara capital डॉट कॉम, तो आपके सामने ये वाला प्लेटफॉर्म आ जाएगा। अब दोस्तों इस प्लेटफॉर्म का ब्रांड एम्बेसडर है रविंद्र सिंह जाडेजा। यह प्लेटफॉर्म दोस्तों small business loan provide करता है। यहाँ से आप कोलेस्ट्रॉल फ्री msme loan सिर्फ 24 घंटे के अंदर ले सकते हो। यहाँ से दोस्तों आप कोलेस्ट्रॉल फ्री business loan ले सकते हो। अगर आप यहाँ पर लोन के लिए एलिजिबल हो तो 24 घंटे के अंदर आपकी लोन डिस्बर्समेंट हो जाती है। मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन रहेगा और 300 प्लस सेक्टर के लिए यहाँ से आप लोन ले सकते हो। और दोस्तों ये प्लेटफॉर्म 3400 प्लस पिन कोड पर अवेलेबल है। उसके अलावा दोस्तों इस प्लेटफॉर्म से आप अलग-अलग कैटेगरी पर लोन ले सकते हो, जिसमें पहले है working capital, जिसमें आप stock purchase, invoice financing, business premises renovation, purchase order financing, general business expenses और प्रोडक्ट मार्केट एक्सपेंशन के लिए लोन ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों दूसरा है हर विकास। यह लोन दोस्तों वुमेन एंटरप्रेन्योर के लिए होती है, जिसमें भी दोस्तों अलग-अलग चीज़ों के लिए यहाँ से लोन मिलती है। और तीसरा है एसेट परचेस, जिसमें दोस्तों अगर आप किसी भी नया मशीन लेना चाहते हो या कोई पुराना मशीन लेना चाहते हो, ये दोनों चीज़ के लिए भी दोस्तों यहाँ पर आप business loan ले सकते हो। यहाँ पर मात्र सिंपली 3 स्टेप में आप लोन अप्लाई कर सकते हो। पहले स्टेप में दोस्तों आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी होगी। यहाँ पर दोस्तों मात्र 1 मिनट के अंदर आपकी एलिजिबिलिटी चेक हो जाती है। 7 लैंग्वेज के अंदर यहाँ पर आप अपनी डिटेल फिल करके एलिजिबिलिटी चेक करवा सकते हो। यहाँ पर एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए कोई भी डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद अगर आप एलिजिबल हो गए तो आपको दूसरे स्टेप में ले जाया जाएगा, जिसमें दोस्तों आपको केवाईसी और इनकम वेरिफिकेशन करना होगा। उसके बाद केवाईसी और इनकम वेरिफिकेशन हो जाने के बाद आपकी लोन डिस्बर्समेंट हो जाती है। तो ऐसे सिंपल 3 स्टेप में यहाँ से आप लोन अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों इस प्लेटफॉर्म ने 4000 करोड़ से भी ज़्यादा का लोन डिस्बर्स किया है। 50,000 इसके हैप्पी कस्टमर है, 125 ऑलरेडी इसकी ब्रांचेस है और इसमें 2,50,000 से भी ज़्यादा जॉब सपोर्टर्स है। अब दोस्तों यहाँ पर हम पहले business loan के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको लोन के लिए अप्लाई किस तरीके से करना है उसकी जानकारी हम देंगे। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से पहले हम इसके कुछ फीचर देखें तो इस प्लेटफॉर्म से दोस्तों आप एक लाख रुपये से लेकर तीस लाख रुपये तक की लोन ले सकते हो। यह प्लेटफॉर्म तीन हज़ार पिन कोड में तीन सौ प्लस सेक्टर पर लोन प्रोवाइड करता है। फास्ट यहाँ पर दोस्तों आपको लोन मिल जाता है, मात्र 24 घंटे के अंदर आपका लोन डिस्बर्समेंट हो जाता है। Minimum and flexible documentation process रहेगा और डोर स्टेप कस्टमर सर्विस रहेगी। यानी कि अगर आप यहाँ पर लोन के लिए एलिजिबल होते हो तो इस कंपनी के कस्टमर आपके घर पे आके आपकी सारी प्रोसेस कंप्लीट कर देगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर टेन्योर की बात करें तो आपको यहाँ पर 12 मंथ से लेकर 60 मंथ का टेन्योर मिलेगा। 21% से लेकर 30% तक इंटरेस्ट पर यहाँ पर आपको लोन मिलेगी और एक लाख रुपये से लेकर तीस लाख रुपये तक की लोन यहाँ से आप ले सकते हो। नीचे यहाँ पर ईएमआई कैलकुलेटर भी है, आप चाहे तो अपने लोन का ईएमआई कैलकुलेट यहाँ पर कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका बिजनेस मिनिमम दो ईयर से होना चाहिए, आपका मिनिमम टर्नओवर पचास हज़ार से दो करोड़ के बीच होना चाहिए, आपका बिजनेस सोलो पार्टनरशिप में हो, पार्टनरशिप में हो या प्राइवेट लिमिटेड हो, किसी भी कैटेगरी में यहाँ से आप लोन ले सकते हो। अगर आपका बिजनेस पार्टनरशिप में है तो आपको दोनों पार्टनर का डॉक्यूमेंटेशन वगैरह देना होगा। उसके अलावा यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो आपके एज 25 ईयर से लेके 65 ईयर के बीच होनी चाहिए। तो ये था दोस्तों इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब दोस्तों यहाँ पर हम डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो एप्लीकेंट का केवाईसी डॉक्यूमेंट जरूरत पड़ेगी, जिसमें आपको पैन कार्ड की जरूरत पड़ेगी। अगर आप को एप्लीकेंट रखते हो अपने लोन पर तो उसका भी आधार कार्ड और पैन कार्ड की जरूरत पड़ेगी। उसके अलावा बिजनेस का केवाईसी डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि उद्यम रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपके पास। उसके अलावा बारह मंथ का बैंक स्टेटमेंट की जरूरत पड़ेगी। अगर जीएसटी नहीं है तो आईटीआर की जरूरत पड़ेगी। तो इतने डॉक्यूमेंट दोस्तों यहाँ पर बताया गया है यहाँ से लोन लेने के लिए, लेकिन फाइनल डॉक्यूमेंटेशन तो अगर आप एलिजिबल होते हैं तभी तय होता है। तो ये था दोस्तों इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंटेशन। अब दोस्तों यहाँ पर आप अलग अलग प्रोडक्ट के लिए लोन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट बताई गई है जिसमें है हर विकास, working capital, asset purchase, business loan या msme loan. आप कोई भी लोन यहाँ से ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर नीचे कुछ इसने सिटी मेंशन की है, इन सिटी के अंदर आप रहते होने चाहिए। यहाँ पर है बेंगलोर, मुंबई, अहमदाबाद, हैदराबाद, पुणे, विजाग, चेन्नई, कोयम्बटूर, कलबुरागी और सूरत। इतना स्टेट दोस्तों यहाँ पर मेंशन है, इन स्टेट के अंदर आप रहते होने चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर लोन अप्लाई किस तरीके से करना है। तो लोन अप्लाई करने के लिए आपको इस प्लेटफॉर्म के होम पेज में आ जाना है और यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई now का, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। जैसे लैंग्वेज सिलेक्ट करोगे तो आपके सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर आपको एंटर करना है और वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने दोस्तों नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी है। तो एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए यहाँ पर आपको अपना बिजनेस नेम एंटर करना है, यहाँ पर आपका बिजनेस का पिन कोड नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आपका नाम एंटर करना है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट दोस्तों आपसे यहाँ पर दोस्तों पर्सनल पैन कार्ड नंबर पूछा जाएगा और अपने ईमेल आईडी पूछी जाएगी। ये ईमेल आईडी ऑप्शनल है, अगर आप ना देना चाहो तो इसे आप छोड़ सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो अपने पिन कार्ड के आधार पर आपकी सारी एलिजिबिलिटी चेक होगी अगर आप एलिजिबल होगे तो आपको यहाँ पर दोस्तों सामने से कंपनी के द्वारा कॉल आएगा और आगे आपको क्या प्रोसेस करनी है उसकी जानकारी वो दे देगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ से लोन अप्लाई कर सकते हो। मैं दोस्तों एक बिजनेसमैन नहीं हूँ तो मैं यहाँ पर कुछ डिटेल तो फिल नहीं कर सकता, तो मुझे यहाँ पर लोन नहीं मिल सकती। तो मैं यहाँ पर दोस्तों कोई भी डिटेल फिल नहीं करूँगा। मैंने यहाँ पर आपको सारी जानकारी दे दी है। आप यहाँ पर दोस्तों जैसे ही एक बिजनेस की डिटेल अपलोड कर दोगे तो आपकी डिटेल वेरीफाई में जाएगी और आपके पैन कार्ड के आधार पर आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी। अगर आप एलिजिबल होगे तो एक कंपनी के द्वारा आपके वहाँ पर कॉल आएगा और आपको आगे क्या प्रोसेस करना है उसकी जानकारी दी जाएगी। उसके बाद वो प्रोसेस आप फॉलो करके यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों प्ले स्टोर में इसकी एप्लीकेशन भी अवेलेबल है जिसका नाम है माई किराना। आप चाहते हो तो यहाँ से भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसकी भी डिटेल आप देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पर भी वही डिटेल है जो मैंने आपको बता चुका है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक लाख से तीस लाख रुपए तक के लोन ले सकते हो। सात लैंग्वेज में एप्लीकेशन अवेलेबल है, यहाँ पर लैंग्वेज भी बताई है। सारी डिटेल दोस्तों यहाँ पर है, आप यहाँ से भी सारी डिटेल पढ़ के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलो दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।